चुनाफ के तैयारी के नाम पर किये जा रहे कॉंग्रस वधायकों के 1-2-1 समवाद को टिकेट तैग किये जाने के कवायत के रूप में भी देखा जा रहा है वधायकों की की गई प्रश्णवाली में कुछ ऐसे भी सवाल है जो सीधे तोर पर उनकी प्रदर्श्णों से जुड़े हुए है और इसी केस इसी से ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये 1-2-1 समवाद वधायकों के टिकेट भी तैग कर सकता है क्या यह फीडबेक टिकट भी तैग करेगा विधायकों की क्षेत्र में एंटी इनकंबेंसी के सवाल ने दिये संके दी गई प्रश्णवाली बन सकती है उनके टिकट का आधा विधायकों के साथ 1-2-1 समवाद में विधायकों से कुछ ऐसे सवाल पूछे गए हैं जो सीधे तोर पर उनकी परफॉर्मेंस से जुड़े हैं और इसलिए ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि विधायकों द्वारत दिया गया जवाब भविश्य में उनका टिकट तै करने का आधार बन सकता है आईए देखते हैं कौन से हैं वो सवाल जो बने हुए हैं विधायकों की टेंशन ये वो सवाल हैं जो सीधे तोर पर विधायकों की परफॉर्मेंस के आखलन से जुड़े हैं पार्टी विधायकों से ही पूछ रही है क्यों खुद को किस स्थिती में पाते हैं और जो कमिया रहे गई हैं उन्हें दूर करने के लिए क्या कर रहे हैं इसके साथ ही ये भी देखा जा रहा है कि सोशल मीडिया पर उनकी उपस्थिती कितनी असरदार है क्योंकि आज के समय में सोशल मीडिया भी किसी नेता की लोक्त्रियता का बड़ा पैमाना हो गया है हलांकि ये सही है कि कोई भी विधायक खुद को कमजोर नहीं बताना चाहेगा लेकिन पार्टी सूत्रों का कहना है कि विधायकों के दावे को पार्टी अपनी और से करवाए गए सर्वे से जान चाहेगी यानि सिर्फ विधायकों के दावों पर भरोसा नहीं किया जाएगा टिकट किसको मिलेगा किसको नहीं ये तो समय बताएगा लेकिन ये one to one समवा बहुत हद तक वैसी ही self appraisal exercise है जैसी बड़ी corporate कमपनियों में हर साल salary बढ़ाने या promotion के लिए की जाती है फर्क सिर्फ इतना है कि निजी कमपनियों के कर्मचारियों को हर साल ये काम करना पड़ता है और विधायकों को पांत साल में पहली बार करना पड़ रहा है सच बेधरक के लिए मनीश गुधा की रिपोर